Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācāra veramaṇī sikkhāpadaṃ
समण संघ की जो दिल्ली में बहुत पहले, करीब तीन चार साल पहले एक छोटी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें आगरे से हमारे दो तीन समण संघी आए थे। उनमें से एक समण संघी ने बताया बाद में कि कोई बहुत बड़ा सरकारी अफसर उनके पास आया जो bamcef में काम करता था। फिर वो bamcef से अलग हो गया, किसी अच्छे डिपार्टमेंट में था। उस अफसर ने जो bamcef में काम करता था उनके पास आकर कुछ रुपया दिया और उनसे कहा कि आगरे में bamcef का राष्ट्रीय अधिवेशन लगवाइए। आप सब जानते हैं बहुत सारी प्रकार की bamcef और bamcef के अलग अलग नाम से उसी पटन पे काम करने वाली संस्थाएं साहब Kanshiram जी के बाद में टूट टूट कर बनी हैं। उनमें से एक वो भी थी। तो उसने पैसा दिया, वो जो व्यक्ति था उसने हक्का बक्का रहा। उसने कहा जी अधिवेशन कैसे होगा, मैं तो लोगों को बुला नहीं सकता, मैं तो जानता नहीं, कुछ बात रही होगी। पर पैसा दिया तो उन्होंने वहाँ एक अरेंजमेंट किया, उनका एक बोर्ड लगाया। जिन सज्जन ने पैसा दिया था उनको अध्यक्षता करवाई, उनकी अध्यक्षता का नाम दिया, अध्यक्षीय भाषण के लिए कहा। कुछ दो चार पांच लोग और इधर उधर से पकड़े, कुछ वो लेके आए, कुछ लोग जो खाना खाने के लिए आए, दावत के लिए आए, वो लोग आ गए। और आगरे में वो bamcef का राष्ट्रीय अधिवेशन हो गया। वो जो अध्यक्ष महोदय थे उनको अध्यक्ष बनने का, अध्यक्ष भाषण करने का और अध्यक्ष के नाम पर अपना स्वागत सत्कार करवाने का एक मानसिक जो कह सकते हैं कि व्यवहार, क्योंकि बहुत सारे लोग तो इसको मानसिक रोग कहेंगे, रोग नहीं होता, दरअसल मानसिक राग होता है, राग से रोग बना है। तो मानसिक राग यानी जिसको कहते हैं राग लग गया, देश लग गया, मोहमूर्ता, राग दोष मोहमूर्ता, तो उनको राग लगा हुआ था। वो आए सही टाइम पे, अपना बढ़िया कपड़े पहन पान के बीच की कुर्सी पे बैठे, अध्यक्षीय भाषण करा, फोटो खींचे, व्हाट्सएप पे गए और जो उन्हें पर्पज लोगों को दिखाने का करना होगा वो उन्होंने पूरा कर लिया। बात खत्म हो गई। पर उनकी बात खत्म हो गई, हमारी बात खत्म नहीं हुई।
ऐसे मानसिक राग वाले, ऐसे मानसिक रोग वाले, ऐसे मानसिक बीमारी वाले, ऐसे मानसिक फड़फड़ाहट वाले, ऐसे मानसिक आदत में जो व्यवहार में आ चुके हैं, ऐसे बहुत लोग पैदा हो चुके हैं पिछले सत्तर साल में भारत में। और इसके पीछे जो then है वो bamcef की जो बीमार पॉलिसी है उसकी then है। क्योंकि शुरू शुरू में लोग नहीं सुनने आते थे। साहब Kanshiram को पता था कि वो एक साधारण कर्मचारी हैं और कर्मचारी की कोई पावर है नहीं, नौकरी भी छोड़ चुके हैं, रोटी खाने को है नहीं, जेब में पैसा नहीं है, चप्पल भी टूटी फटी है, साइकिल भी बिना हवा की है। तो बिना हवा की साइकिल वाले आदमी की कोई हवा नहीं होती और समाज में उसकी कोई हवा नहीं बनती जिसकी साइकिल में हवा ना हो। तो उन्हें इस बात का पता था, तो वो कुछ हवा वाले लोगों को इकट्ठा करते थे, उनकी खुशामद करते थे। आप आओ भाई, समाज बीमार है, ये है, मैंने एक कार्यक्रम लगाया है, कार्यक्रम में आना, मैं आपका भाषण कराऊंगा, आपका अध्यक्षीय भाषण होगा, आपका विशेष अतिथि में भाषण होगा, आपका मुख्य अतिथि में होगा, आपका स्वागत होगा, आपका सत्कार होगा। तो समाज में सत्कार, स्वागत और भाषण के लिए जो हवा वाले लोग थे, जिनके नाम के पहले अलंकार हैं या नाम के बाद में अलंकार हैं, वो लोग आते थे। उनको साहब Kanshiram दाएं बाएं मंचों पर बैठाते थे, उनकी झेलते थे, जो वो बोल रहे हैं वो झेलते थे। और उसके बाद में फिर जो काम की बात कहनी थी, जो सिखानी होती थी, उसको वो अपने अध्यक्षीय भाषण में बोला करते थे, वो काम की बात होती थी। तो औरों की हवा दिखा दिखाकर साहब Kanshiram ने हमारे जैसे छोटे मोटे लोगों की हवा बनाने की शुरुआत की, उससे हवा बनी। पर जो दाएं बाएं वाले जो लोग थे, जिनको वो लेके आते थे, वो बेचारे किसी काम के नहीं रहते थे। उनको नशा हो जाता था, वो तो बहुत बड़े आदमी हैं, बहुत बढ़िया बोलते हैं, मुख्य अतिथि रहे हैं, विशिष्ट अतिथि रहे हैं, मुख्य वक्ता रहे हैं, विशेष वक्ता रहे हैं, स्पेशल इनवाइटी रहे हैं। तो वो साधारण लोगों से मिलना बंद कर देते थे और वो जीवन भर विशिष्ट और मुख्य, विशिष्ट और मुख्य ही बने रहते थे, अपने घर में भी, अपने बाहर भी, और अकड़ के चलते थे ऐसे लोग समाज से। तो ये नुकसान उन दिनों होता था, पर उठाना पड़ा क्योंकि साधारण लोगों को सिखाना है तो इन लोगों की कुर्बानी देनी पड़ी। तो साहब ने इन लोगों की कुर्बानी दी, पर इनमें से कुछ लोगों को आदत पड़ गई। जिनको आदत पड़ गई उनसे बड़ा भारी नुकसान हुआ। उन्होंने अपनी अपनी संस्थाएं बनाकर, अपने अपने संगठन बनाकर या संगठनों के टुकड़े कर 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 विभाजित कर कर कर, सिर्फ इसलिए कि वो अध्यक्षता भाषण करें, वो अध्यक्ष रहें, वो मुख्य भाषणबाज रहें, मुख्य भाषण करता रहें, इसलिए वो अलग अलग टूटते चले गए। लोग चाहे भले सामने बीस बैठे हों या पचास बैठे हों, चाहे जेब से पैसा खर्च करना पड़े, चाहे घर मकान बेचना पड़े, पर अधिवेशन लगना चाहिए, वो भी राष्ट्रीय। और बंदा राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेगा और फिर अध्यक्षीय भाषण करेगा और डेढ़ दो घंटे से पहले हटेगा नहीं, चाहे कुछ हो जाए। पैसा खर्च किया उसने, वो क्यों हटे? और जिसको खाना खाना है वो सुने, और जिसको खाना नहीं खाना है वो चला जाए। तो लोग खाने के इंतजार में डटे रहते थे कि खाना मिलेगा, तो खाने में तीन तीन बज जाया करते, तीन, साढ़े तीन, चार। अध्यक्षीय भाषण दो घंटे का, दो बजे तक तो वो फालतू के भाषण सुने जाते थे, फिर वो अध्यक्ष भाषण अपने करता था, तो चार बजे खाना मिलता था। तो भूखा समाज खाने की वजह से रुक जाता था, सुन लेता था, कुछ काम की बातें मिल जाती थी, इसमें कोई शक नहीं। ये बीमारी हमारे ही जो समण नेता हैं, जो अभिनेता हैं, जो मालिक हैं अपने अपने संगठनों के, उन्हीं में पाई जाती है और कहीं नहीं है। और कहीं तो इतने ज़्यादा कार्यक्रम लगते भी नहीं, और कहीं इतने ज़्यादा सम्मेलन होते भी नहीं, और होते हैं तो उनके तरीके से, कायदे से होते हैं। पर यहाँ एक कमाल की बात है इस मानसिक बीमारी का कि बंदा खुद तो संगठन बनाएगा, खुद अपने रिश्तेदारों को, दाएं बाएं लोगों को संगठन में रखेगा, खुद ही पर्ची बनवाएगा, खुद पर्ची काटेगा या जेब या जेब से पैसा देगा या इकट्ठा करेगा, खुद ही जगह तय करेगा, खुद ही कार्यक्रम लगाएगा, खुद ही सब पर्चा बनाएगा, सारे काम करेगा, लोगों को बुलाएगा और फिर अपने ही लोगों से कहेगा कि मेरा स्वागत करो। तो अपने ही कार्यक्रम में जो उसने खुद पैदा किया, खुद बनाया, खुद उसका मालिक है, और लोगों से ये नहीं कह सकता ना, इतनी शर्म तो बाकी है कि मैं इसका मालिक हूँ तो मेरा स्वागत करो। तो अपने ही लोगों से कहता है अब माननीय फलाने हमारे राष्ट्रीय संस्थापक का स्वागत होगा। अरे भाई राष्ट्रीय है, संस्थापक है, तो तू स्वागत क्यों करवा रहा है? ये कौन सी बीमारी पाल ली है कि तेरा ही संगठन है, तेरे ही लोग हैं, तेरे ही कार्यकर्ता हैं और तू उनमें ही स्वागत करवा रहा है। ये कैसे मानसिक बीमार लोग आ गए, ये कैसी मानसिक बीमारी है कि आदमी स्वागत सत्कार के बिना चालू नहीं होते, उसका मशीन ही चालू नहीं होती, वो काम ही नहीं करता। ये बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि हर आदमी टोपी पहना रहा है। टोपी का मतलब है किसी की नीले रंग की टोपी है, किसी की लाल रंग की टोपी है, किसी की सफ़ेद रंग की टोपी है, और ये टोपी सब गांधी से आई हैं। ये गांधी की टोपी हमारे यहाँ पहुँच गई और सारे टोपी पहनाते रहते हैं एक दूसरे को, फिर साफे पहनाते रहते हैं एक दूसरे को, फिर होलसेल मार्क होलसेल मार्केट से पचास रुपए की सफ़ेद चादर आ जाती है, तो लोगों ने अलमारियों में ला ला के चादर भर रखी हैं, टोपियां भर रखी हैं, साफे भर रखे हैं, मुड़ासे भर रखे हैं। क्या करते हैं, कोई भी आदमी आता है, एक टोपी उसे पहनाते हैं, दूसरी टोपी खुद पहनते हैं और फिर उसके व्हाट्सएप पर फोटो डालते हैं। एक गमछा उसे पहनाते हैं, एक गमछा खुद पहनते हैं।
खुद उसको कहते हैं टोपी पहना, वो लेके नहीं आया। कई तो ऐसे मानसिक रोगी हैं कि जब तक इस तरह का स्वागत ना हो उनको स्वागत लगता ही नहीं। और ये बीमारी मीडिया में भी आ गई है। जो ये dalit मीडिया अपने आप को चिल्लाता है, सौ के आसपास ये लोग हैं दिल्ली में, औरों का तो मुझे पता नहीं। तो जो इनको बुलाते हैं वो इनको खाना खर्चा देते हैं। खाना खर्चा इनका जायज़ है क्योंकि इतनी दूर से आते हैं जाते हैं तो उन्हें खर्चा तो चाहिए। कोई नॉमिनल दे देता है, कोई ज़्यादा देता है, पर खाना खर्चा के अलावा ये उनको मंचों पे बुला बुला के टोपियाँ पहनाते हैं। ये टोपियों की जो आदत है यहाँ तक पहुँच गई है कि जिस आदमी से काम निकालना होता है उसको टोपी पहना देते हैं, और अगला भी टोपी पहन के और गमछा लेके बड़ा मस्त है, बड़ा खुश है। ये जो मस्त लोग हैं, ये जो खुश लोग हैं, ये जो टोपियां पहन के घूम रहे हैं, इन्होंने पूरे समाज में सत्तर साल में सारे अधिकार गंवा दिए। सब टोपी पहनने में लग रहे, गमछे पहनने में लग रहे, चादर ओढ़ने में लग रहे, फूल माला पड़ाने में पहनने में लग रहे। किसी को ये होश नहीं है कि अरे पहन क्यों रहे हो इनको, तुमने कौन से तीर मार दिए, कौन सा तुम अधिकार वापस लेके आ गए, कौन सा अधिकार तुमने बचा लिया, कौन सा काम किया है। सत्तर साल में एक संगठन भी अगर अपने कार्यक्रम में पूरा उद्देश्य में पूरा हुआ हो तो बता दो। आप एनालिसिस कर लेना, पिछले सत्तर साल में उनतीस लाख संगठन हैं और उनतीस लाख संगठनों में जिन्होंने अपने संविधान बनाए हैं उनके संविधान में उनके उद्देश्य दिए हुए हैं, पढ़ लेना। चाहे कोई पार्टी हो, चाहे कोई संस्था हो, चाहे कोई संगठन हो, उनका किसी का भी एक भी लिखित प्रॉमिस या लिखित उद्देश्य पूरा नहीं हुआ और जिंदगी में होगा भी नहीं, क्योंकि संगठन अपने उद्देश्य को प्राप्त नहीं करता कभी भी। संगठन का उद्देश्य होता है बस अपने आप को मेंटेन रखना, और अगर उसके टुकड़े हो जाएं तो फिर उस टुकड़े को मेंटेन रखना, और फिर उसके भी टुकड़े हो जाएं तो उसको टुकड़े को भी बनाए रखना। संगठन का किसी भी हालत में लोगों से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि संगठन को व्यक्ति जो बनाते हैं वो उसके मालिक होते हैं, लोग नहीं बनाते उसको। वो लोगों के पास चंदा लेने जरूर जाते हैं, पर वो बनाए व्यक्ति नहीं होते हैं, इसलिए वो समाज के प्रति उत्तरदायित्व नहीं होते। पर संघ लोगों के द्वारा बनता है और लोगों का होता है और लोगों के लिए होता है। इसलिए संघ की गारंटी होती है कि उसके जो परिणाम है वो सौ परसेंट आते हैं, सौ परसेंट से ज़्यादा आते हैं। देर सवेर हो सकती है, वो आपके ऊपर है कि आप कितनी तेज़ी से जुड़ते हैं और कितनी तेज़ी से काम करते हैं, पर संघ के उद्देश्य जरूर प्राप्त होते हैं। दुनिया में जितने भी संघ हैं आप अगर देखोगे तो उन्होंने सब ने अपने उद्देश्य प्राप्त किए हैं, और जितने भी संगठन हैं उनका कोई उद्देश्य प्राप्त नहीं हो सकता, ये उनकी नियति है। इसलिए ये जो मानसिक बीमारी है चादर ओढ़ने की, टोपी ओढ़ने की, अपने ही कार्यक्रम में अध्यक्ष बनने की, अपने ही बनाए हुए संस्था में क्या कहते हैं, संस्थापक अध्यक्ष, फाउंडर प्रेसिडेंट। अबे पागल हो गए हो, अकल में पूरा भूसा भरा हुआ है, सारे अधिकार चला गए और घमंड इतना कि संस्थापक अध्यक्ष। ये बीमारी और जो मानसिक बीमारी है, इसको जब तक दूर नहीं करोगे तब तक कुछ होने वाला नहीं है। और ये जो संगठन बनते हैं, जैसे धम्म के एक हज़ार संगठन हैं, तो इनको सबको एक बनाना चाहिए। धम्म के एक हज़ार संगठनों का क्या मतलब है? जब धम्म एक है तो जब पूरी दुनिया में बढ़ाना है तो एक संस्था होनी चाहिए। राजनीति में हजारों संगठन है, क्या मतलब है? कोई अलग अलग वोट देने आएंगे क्या आदमी? तो एक होना चाहिए। ये जो सामाजिक संगठन है, अलग अलग होने का क्या मतलब है? एक सामाजिक संगठन सफिशिएंट है तो एक होना चाहिए। ये जो लड़कों के दल बल हैं तो अलग अलग होने की क्या जरूरत है? छात्रों का या लड़कों का एक संगठन होना चाहिए। ये जो महिलाओं के संगठन है अलग अलग है, इसका क्या मतलब है? तो महिलाओं के संगठन एक होने चाहिए। तो ये जितने Ambedkar भवन, कबीर भवन और बुद्ध विहार और ये जितनी भी जगह बनी हुई हैं, इनका अलग अलग क्या मतलब है? ये सब एक जगह होने चाहिए। और फिर ये सारे के सारी चीज़ें एक जगह होनी चाहिए, संघ के अंदर आनी चाहिए और संघ ही इनको चला सकता है। यही तरीका है, यही संविधान में दिया हुआ है, यही बाबा साहब ने लिया हुआ है। और जिनका आप विरोध करते हो वो भी इसी तरीके पे चलते हैं। उनके जो संगठन है वो सब संघ के अधीन होते हैं। संघ के बिना मर्जी के उनमें कोई पत्ता नहीं हिलता। पर हमारे जितने संगठन हैं वो सब आज़ाद और मस्त हैं। वो ठीक ऐसे हैं जैसे जंगल के अंदर भेड़ बकरियां घूमती रहती हैं और वो अलग अलग चरती रहती हैं, और शेर आता है कभी कोई सी बकरी को उठा के ले जाता है, और चीता आता है कभी कोई से भेड़ को उठा के ले दिया जाता है, और फिर कहीं से कोई टाइगर आता है, कहीं से कुछ आता है, ये सब भेड़िए आते हैं तो अलग अलग भेड़ों को उठा के ले जाते हैं। सारे मारे जाओगे अगर संघ में नहीं आए, सारे बच जाओगे अगर संघ में आए। जो संघ में रहता है वो शिकार करता है, और जो संघ से बाहर रहता है उसका शिकार होता है। जो हिरन हैं जो संघ में रहते हैं, शेर उन पर शिकार नहीं करते, पर जैसे ही हिरन अलग होता है शेर उस पर शिकार करता है। और शेर अगर अकेला घूमता है तो कुत्ते उसको फाड़ देते हैं। शेर अगर झुंड में रहता है तो ही सुरक्षित रहता है। चाहे बेशक आप कितने बड़े शेर हैं, पर जब तक झुंड में नहीं रहेंगे आप सुरक्षित नहीं हैं। अकेले घूमेंगे तो कुत्तों का झुंड आपको फाड़ देगा, फिर आपके पास में चिल्लाने का वक्त भी नहीं बचेगा। संघं नमामि, संघ में आइए। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddham saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi buddham saranam gacchami.
Dutiyampi buddham saranam gacchami.
Dutiyampi dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi sangham saranam gacchami.
Dutiyampi sangham saranam gacchami.
Tatiyampi buddham saranam gacchami.
Tatiyampi buddham saranam gacchami.
Tatiyampi dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi sangham saranam
Tatiyampi Sangham saranam gacchami।
साधु साधु साधु।